नमस्कार दोस्तों, मैं आज एक ऐसा उपाय लेकर के आया हूं जिसका प्रयोग करते ही आप लोगों को 24 घंटे के अंदर चमत्कार दिखेगा। जी हाँ दोस्तों, इस उपाय को आप कभी भी कर सकते हैं और इसका उपाय आप खुद देखोगे कि कितना चमत्कारी है। मित्रों, यह उपाय इतना अद्भुत है कि मैं आपसे क्या बताऊं। मन चाही इच्छा पूरी होने का मिलेगा वरदान। 24 घंटे में पूरी होगी हर मनोकामना। बस कर ले ये छोटा सा टोटका जो मैं बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, यह इच्छा पूर्ति का ऐसा चमत्कारी दिव्य ज्योतिषी तांत्रिक उपाय है जिसको करने मात्र से आपकी मनचाही इच्छा पूरी होगी। 24 घंटे में पूरी होगी हर मनोकामना। बस कर लेना ये टोटका जो मैं बताने जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको धन चाहिए तो दोस्तों आपको धन देही देही कुरु कुरु स्वाहा आपको ऐसे बोलना है। अगर आपको बंगला चाहिए तो आपको बोलना है कि बंगला, गाड़ी, पैसा, देही कुरु कुरु स्वाहा। यानी मित्रों, जो भी आपको चाहिए वो आगे लगाना है और इसके बाद एक पर्चे में लिखना है और पर्चे, पर्चे में लिखने के बाद आपको एक नारियल चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आपको एक नारियल चाहिए और वो छिला हुआ होना चाहिए। जहाँ नारियल के, जी हाँ दोस्तों, जहाँ नारियल के सिराने में तीन छेद होते हैं उनमें से एक छेद को खोलना है और आपको उस पर्ची में जो आपने लिखा है, जो भी आपकी इच्छा है, जी हाँ दोस्तों, बहुत चमत्कारी है, विश्वास के साथ करिएगा, फल जरूर मिलेगा। एक चमत्कारी पर्ची काम करेगी। कैसे करेगी दोस्तों? आपको नारियल लेना है जिसमें तीन छेद होते हैं, ठीक है, अक्सर तो तीन ही छेद होते हैं सब में, और उसमें से एक छेद को आपको खोल लेना है, ठीक है, पेचकस की मदद से। और इसके बाद आपको एक कागज लेना है। कागज कौन सा हो, कागज कौन सा होना चाहिए? भोजपत्र। अगर भोजपत्र नहीं है तो आप कोई सा भी सफ़ेद कागज ले सकते हो, लेकिन अगर भोजपत्र है तो अच्छी बात है। और दोस्तों आपको क्या करना है कि भोजपत्र या फिर सफ़ेद कागज, कोरा कागज, उसमें आपको जो भी आपकी इच्छा है अपनी पहली इच्छा लिख लें। जैसे अगर आपको धन चाहिए तो उसमें आपको लिखना है धन देही देही कुरु कुरु स्वाहा, ऐसे लिखना है। और अगर आप, अगर आपकी विवाह की इच्छा है तो आप उसमें लिख दीजिएगा विवाह देही देही कुरु कुरु स्वाहा। अगर आपको गाड़ी चाहिए, जी हाँ दोस्तों, अगर आपको गाड़ी बंगला चाहिए तो आपको उसमें गाड़ी बंगला लिख देना है और देही देही कुरु कुरु स्वाहा ऐसे बोल, ऐसे पर्ची में लिख करके बोल करके आपको उस पर्ची को नारियल के अंदर डाल देना है। और ऊपर से जो है उस छेद को आपको आटे से या फिर दोस्तों बेसन से उसको बंद कर देना है। और इसके बाद आपको क्या करना है, किसी भी मंदिर में, जी हाँ, जो भी देवतत्व मंदिर हो, किसी भी मंदिर में इसको रख देना है।
चाहे फिर वो कैसा भी मंदिर हो, भगवान का होना चाहिए, ठीक है, चाहे फिर गणेश जी का हो या फिर अन्य देवी देवताओं का हो, वहाँ पर इसको रख दीजिए। अगर मंदिर भी ना हो तो आपको क्या करना है कि पीपल के पेड़ में बांध दीजिए या फिर बरगद के पेड़ में। जी हाँ दोस्तों, पीपल या बरगद के पेड़ में बांध दीजिए अगर मंदिर ना मिले और मंदिर दूर है तो। दोस्तों आप देखेंगे जो भी आपने उसमें इच्छा लिख करके नारियल के अंदर बंद किया है और ऊपर से उसके छेद को बंद करके आपने जो लाल कपड़े में लपेट करके या पीले कपड़े में लपेट करके आपने जो बांधा है उसको किसी मंदिर में रखा है, या फिर अगर मंदिर नहीं है तो अगर आपने पीपल के पेड़ या बरगद के पेड़ में बांधा है तो दोस्तों आप देखेंगे कि जो आपकी इच्छा है वो 24 घंटे के अंदर पूरी होगी। जी हाँ दोस्तों, लेकिन होगी तो ज़रूर पूरी होगी। दोस्तों यह बहुत ही चमत्कारी प्रयोग है, 24 घंटे में यह असर दिखाना चालू कर देगा धीरे धीरे। इतना चमत्कारी यह उपाय है। इस प्रयोग को करने से कईयों को लाभ प्राप्त हुआ है। जी हाँ दोस्तों, और यह इतना प्रभावशाली उपाय है कि मैं आपसे क्या बताऊं। मैं अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही इच्छा पूर्ति के चमत्कारी तांत्रिक उपाय लाता रहता हूं तथा कई प्रकार की तांत्रिक साधनाएं, तांत्रिक पक्षी एवं अनेकों प्रकार की रहस्यमयी जानकारियां दूसरे ग्रह के जो प्राणी हैं, जो अद्भुत हैं, जिनके अंदर शक्तियां होती हैं, जैसे यक्ष, गंधर्व, नाग कन्या, साथ ही साथ दोस्तों किन्नर, यानी जितने भी प्रकार के ये ये जो असुर दैत्य, जो अनेकों प्रकार के जो मानव हैं, जो तांत्रिक साधना है, समस्त जानकारियां लाते हैं हमारे चैनल के माध्यम से। दोस्तों मैंने हमेशा अपने चैनल के माध्यम से आपको प्राचीन जानकारी दी है और आगे भी देंगे। और ऐसी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए। और चाहते हैं कि ऐसी ही जानकारी लाते रहें आपके लिए जो आपके ज्ञान में वृद्धि करे, प्राचीन ज्ञान लाते रहें, तो दोस्तों हमारी वीडियो को भी लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों अभी ये वीडियो ख़त्म नहीं हुई है, अभी आपको और भी मनचाही इच्छा पूरी होने का वरदान बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, जो मैं प्रयोग बताने जा रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा, एक एक करके मैं आपको कई प्रयोग बताऊंगा जो बहुत चमत्कारी होंगे और इनको करने मात्र से आपको वो उपाय मिलेगा, वो आपको रास्ता मिलेगा कि आप सोच नहीं सकते। तो दोस्तों मनचाही इच्छा पूरी होने का मिलेगा वरदान, 24 घंटे में पूरी होगी हर मनोकामना। बस कर लें छोटा सा टोटका जो मैं बताने जा रहा हूँ। कई बार इंसान की कुछ ऐसी मान मान्यताएं, इच्छाएं होती हैं जिन्हें चाहकर भी वो पूरा नहीं कर पाते, लेकिन हमारे इस टोटके से वो अवश्य पूरा कर लेंगे। ऐसे में ज्योतिषी उपाय इन इन मनोकामना को पूरा करने में मदद कर सकते हैं। मनोकामना पूर्ति और दुर्भाग्य दूर करने के लिए यहाँ बताए गए इन पांच उपायों को आप आसानी से कर सकते हैं। पहले तो मैंने आपको एक बता दिया है पहला, और पांच और बताऊंगा, यानी कि छह हो जाएंगे। और ये बहुत चमत्कारी है जो 24 घंटों में असर दिखाते हैं, 24 घंटे में आपकी इच्छा पूरी करेंगे। ये तुरंत असर दिखाने वाले हैं। इन उपायों के फलस्वरूप आपकी इच्छा 24 घंटे के अंदर ही अंदर ही आपकी इच्छा पूरी हो सकती है।
मनुष्य का मन इच्छाओं का भंडार है। मन में इच्छाओं और मनोकामनाओं की कोई सीमा नहीं होती है, परंतु हर व्यक्ति के मन में एक ऐसी इच्छा अवश्य होती है जिस, जिसे जिसे वह अपने जीवन में अवश्य पूरा करना चाहता है। किसी की भी इच्छा को पूरा करने के लिए सबसे आवश्यक होता है कि आप उसे पाने के लिए निरंतर प्रयास प्रयास करते रहें। लेकिन कई बार व्यक्ति के लगातार प्रयास और परिश्रम करने के बाद भी जब यह इच्छा पूर्ण नहीं होती है तो वह बहुत अधिक निराश हो जाता है, उसका मनोबल टूटने लग जाता है, वो हताश हो जाता है, दुनिया उसको दुश्मन दिखती है और वो अंदर ही अंदर टूटता रहता है। मानसिक एक तरह से कह सकते हो मानसिक मतलब बीमारी से ग्रसित हो जाता है, मानसिक पीड़ा से ग्रसित हो जाता है। ज्योतिष में माना जाता है कि कि व्यक्ति के कर्म के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी आवश्यक होता है। मेहनत तो सभी करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ भाग्य का भी साथ चाहिए होता है। मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन उनमें से बहुत कम लोग हैं जो अंबानी, टाटा, बिरला, बाबा रामदेव बनते हैं। लेकिन दोस्तों, इसलिए ज्योतिष में कई ऐसे उपाय बताए गए हैं जिन्हें करने से आपकी मनोकामना पूर्ण की जा सकती है। यदि आपके मन में बहुत दिनों से कोई इच्छा है जिसे आप पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो प्रयास करने के साथ इन उपायों को भी कर सकते हैं। इच्छा पूर्ति के लिए यह उपाय बहुत कारगर माने गए हैं। यदि आपके मन में बहुत दिनों से कोई मनोकामना है जो पूर्ण नहीं हो पा रही है तो किसी दिन प्रातः उठकर स्नान आदि करने के पश्चात किसी शिव मंदिर में जाकर भगवान शिव को गौरी शंकर रुद्राक्ष अर्पित करें। गौरी शंकर रुद्राक्ष आपको पूजा पाठ की सामग्री की दुकान में मिल जाएगा और महादेव और माता पार्वती को समर्पित करें। इससे जो भी आपने मन में इच्छा करी है वो पूर्ण हो जाएगी, यानी पूरी हो जाएगी। इसके अलावा इच्छा पूर्ति के लिए किसी शिव मंदिर में जाकर 21 बिल पत्र लें और उन सभी बिल पत्रों पर सफेद चंदन से बिंदी लगाएं। इसके बाद अपनी मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करते हुए शिवलिंग पर अर्पित करें। ये दोनों ही उपाय बहुत कारगर माने जाते हैं। एक बरगद का पत्ता लेकर उसके ऊपर अपनी मनोकामना लिखकर बहते हुए जल की धारा में बहा दें। मान्यता है कि इस उपाय को करने से जल्दी ही मनोकामना पूर्ण हो जाती है। इन उपायों को करते समय मन में दृढ़ विश्वास और सात्विकता बनाए रखना आवश्यक होता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके विश्वास में कमी आई तो दोस्तों इसका फल जो है कम हो सकता है, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखिए। जैसा मैंने कहा कि बरगद का पत्ता लेना है और उसमें जो भी आपकी इच्छा है उसको लिख दीजिए और बहा दीजिए। ये सारे के सारे टोटके, ये प्रयोग आपको गुप्त रूप से करना है, किसी को बताना नहीं है, अन्यथा इसका फल निष्क्रिय हो जाएगा। नए सूती के कपड़े में जटाधारी नारियल बांधकर बहते जल में प्रवाहित करने से भी मनोकामना अवश्य पूरी होती है। जी हाँ दोस्तों, कैसे आपको नारियल लेना है, जी हाँ दोस्तों, और जो भी आपकी इच्छा है, जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया, जो भी इच्छा है अपनी इच्छा को लिख दीजिए। और जो है जैसे आपको नौकरी चाहिए, गाड़ी चाहिए, पैसा चाहिए, धन चाहिए, खजाना चाहिए, या फिर आपको पुलिस वाला बनना, आपको जो कुछ बनना है, ठीक है, पुलिस वाला बनना है या फिर जो है किसी भी क्षेत्र में, तो उसका नाम डाल दीजिए और आगे लिख दीजिए देही देही कुरु कुरु स्वाहा। जैसे मैंने पहले बताया कि धन देही कुरु कुरु स्वाहा, ठीक है। इसके साथ साथ दोस्तों खजाना देही कुरु कुरु स्वाहा। तो दोस्तों ऐसे आप जो है इस मंत्र का प्रयोग कर, करना है। और जो है एक कागज़ या भोजपत्र में लिख लीजिए। कागज़ है तो लाल लाल स्याही से, अगर भोजपत्र है तो लाल चंदन से। आप चाहें तो लाल चंदन लाल चंदन से इसको लिख सकते हैं आसानी से। अगर लाल चंदन ना मिले तो कुमकुम से लिख सकते हैं अनार की कलम के द्वारा। अनार की कलम से लिखना ध्यान रखिए। एक अनार की डंडी तोड़ लाइएगा, उसको कलम बना लीजिएगा और रोली को, जो रोली होती है जो आती है पूजा पाठ की दुकान मिलती है, उसको घोल करके और जो अपने कलम बनाई उसमें डुबो करके उसमें जो है आपको लिखना है। लिखने के बाद दोस्तों एक लाल कपड़े में इस पर्ची को और नारियल को और जो है चुपचाप जो है इसको बहते पानी में बहा दीजिए। आप देखेंगे कि जो है आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। अगर आपके काम लगातार बिगड़ रहे हो तो सुबह घर से निकलते हुए हर दिन गाय को रोटी खिलाते हुए जाएं। इसके अलावा घर से निकलने से पूर्व अगर घर का हर सदस्य अपने माथे पर चंदन का तिलक लगाए तो उनके दिन भर के सभी कार्य पूर्ण होते हैं और घर में खुशहाली आती है। दोस्तों ये थे हमारे चमत्कारी टोटके। जी हाँ दोस्तों, जिनको करने से आपकी कई इच्छाएं पूरी होंगी। जी हाँ, मन चाही इच्छा पूरी होगी। 24 घंटे में आपकी मनोकामना होगी पूरी। बस मेरे द्वारा कर लेना यह टोटके, आपका जीवन सुखमय होगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इन उपायों का लाभ लेंगे। तो दोस्तों मंत्र आप दो तरीके से लिख सकते हैं, जैसा मैंने बताया स्टार्टिंग में, यानी दो बार यूज करना है स्टार्टिंग में और लास्ट वाले उपाय में। अब बाकी तो नॉर्मली ऐसे ही कर, कर सकते हो। पहला है जैसे, जैसे धनम देही देही कुरु कुरु स्वाहा, और फिर जो लास्ट का है जब नारियल बहाना है पानी में तो उसमें आपको ऐसे लिखना है कि जो भी आपकी इच्छा हो, ठीक है। तो उसमें जैसे नौकरी, नौकरी देही कुरु कुरु स्वाहा, ऐसे लिखना है, ठीक है, आसानी से। बस इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बहुत आसान है, बहुत सरल है, इसे कर लोगे, एक बार करिए तो सही, आपको लाभ अवश्य मिलेगा। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं अपनी नई वीडियो में। नमस्कार।